आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं न्यूटन के सेकेंड लॉ of motion को। पहले हम जानेंगे आज Momentum को और उसके बाद हम सीखेंगे न्यूटन के सेकेंड लॉ of motion को। यहाँ आपके सामने दो कारें हैं। इन कारों के सामने अगर कोई आ जाए तो किस कार से चोट ज़्यादा लगेगी? आपका आंसर होगा पहले वाली कार से, क्योंकि इसकी velocity ज़्यादा है, इसलिए इस कार का इम्पैक्ट भी ज़्यादा होगा। अब यहाँ आपके सामने एक ट्रक और एक कार जो कि सेम velocity से चल रहे हैं। अब की बार अगर कोई इनके सामने आ जाए तो किससे ज़्यादा चोट लगेगी? अब आपका आंसर होगा ट्रक से, क्योंकि ट्रक का मास ज़्यादा है, इसलिए इसका इम्पैक्ट भी ज़्यादा होगा। तो यहाँ ये कहा जा सकता है कि इम्पैक्ट या असर डिपेंड कर रहा है ऑब्जेक्ट की velocity वेग पर और उसके मास द्रव्यमान पर। तो जितनी ज़्यादा velocity और जितना ज़्यादा मास, उतना ही ज़्यादा उसका Momentum. Momentum mass और velocity का प्रोडक्ट है। ये डिपेंड करता है ऑब्जेक्ट कितना भारी है और कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। Momentum के लिए यूज होने वाला सिंबल लोअर केस पी है, इसलिए इसे P equals m time v लिखा जाता है। इसी के साथ आप Momentum की यूनिट को भी फाइंड आउट कर सकते हैं, मास का किलोग्राम्स और velocity का मीटर पर सेकेंड। तो Momentum की यूनिट हो गई किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। अब बात करते हैं हम न्यूटन के सेकेंड लॉ of motion की। जब किसी ऑब्जेक्ट पर नेट Force लगाई जाती है तो उसकी velocity बदल जाती है और velocity बदलने से उसका Momentum भी बदल जाता है। तो कहा जा सकता है कि नेट Force Momentum के चेंज होने का रेट है। इसे कुछ इस प्रकार से नोट किया जा सकता है, किसी ऑब्जेक्ट का Momentum चेंज होने का रेट उस पर लगने वाले Force के प्रोपोर्शनल होता है। इसे कुछ ऐसे समझा जा सकता है, अगर Momentum में ज़्यादा चेंज चाहिए तो Force भी ज़्यादा होनी चाहिए और अगर कम टाइम में Momentum ज़्यादा चाहिए तो Force ज़्यादा लगानी पड़ेगी। तो कह सकते हैं कि अगर Momentum के चेंज होने में टाइम बहुत कम लगे तो इम्पैक्ट ऑफ Force बहुत ज़्यादा होगा और अगर Momentum के चेंज होने में टाइम बहुत ज़्यादा लगे तो इम्पैक्ट ऑफ Force बहुत कम होगा। और यही है न्यूटन का सेकेंड लॉ of motion. इसे कुछ इस प्रकार से नोट किया जा सकता है, F net is equals to P two minus P one over T, जहां P one initial momentum प्रारंभिक संवेग, P two final momentum अंतिम संवेग, T लिया गया समय, U इनिशियल velocity प्रारंभिक वेग और V फाइनल velocity है। इस इक्वेशन को कुछ इस प्रकार से नोट किया जा सकता है, M V minus M U over T, जहां M मास द्रव्यमान है। इस इक्वेशन को अब कुछ इस प्रकार से लिखा जा सकता है, M V minus U over T, जहां v minus U over T क्या है? यह है velocity के चेंज होने का रेट, जो कि है एक्सेलरेशन। इसलिए net force mass time acceleration के बराबर होगी। और यही है न्यूटन का सेकेंड लॉ ऑफ मोशन। अब अगर आप न्यूटन के सेकेंड लॉ ऑफ मोशन को समझ चुके हैं तो आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। क्रिकेट के मैच में कोई फील्डर तेज गति से आ रही बॉल को कैच करते समय अपने हाथ को पीछे क्यों खींचता है? ऐसा करने से फील्डर बॉल की velocity को जीरो करने में ज़्यादा टाइम लगाता है, जिससे momentum को जीरो होने के लिए ज़्यादा टाइम मिल जाता है। टाइम ज़्यादा मिलने से बॉल का इम्पैक्ट ऑफ फोर्स हाथ पर बहुत कम लगता है, जिससे फील्डर के हाथ में चोट नहीं आती है। इसलिए क्रिकेट मैच के दौरान कोई फील्डर तेज गति से आ रही गेंद को कैच करने के लिए हाथ को पीछे खींचता है।